दोस्तों, जब हम बहुत गुस्से में होते हैं तब हमारी साँसें बहुत तेज तेज चलती है, साँसें छोटी छोटी भरते हैं। जब हमारे अंदर काम विकार उत्पन्न होता है तब भी हमारी साँसें तेज और छोटी हो जाती है। जब हम बहुत ज़्यादा तनाव, चिंता, डर, घबराहट में होते हैं तब भी हमारी साँसें तेज तेज और छोटी छोटी होती है। इसका मतलब हमारी मानसिक स्थिति का हमारे श्वास पर असर पड़ता है। जी हाँ, हमारी मनोदशा का हमारे शरीर पर असर पड़ता ही है। जब भी हम शांत, स्वस्थ और खुश होते हैं तब हमारी साँसें डीप, लंबी, गहरी और स्लो, धीमी होती है। तो इसका विपरीत भी उतना ही सही है कि हमारी साँसें लंबी, गहरी, धीमी होगी तो हमारी मानसिक अवस्था भी शांत होगी, हम स्वस्थ होंगे। नमस्ते, आप सभी का फिर से स्वागत है। आज बहुत ही जोरदार पावरफुल टेक्निक शेयर करने जा रहा हूं जिससे आप अपनी Anxiety, चिंता, घबराहट, Depression जैसी Negativity से 100% बाहर आ जाओगे। इस पावरफुल टेक्निक को अगर आप अच्छे से समझ के रोज इसकी प्रैक्टिस करोगे तो आपको रिजल्ट मिलना गारंटेड है। सभी बीमारियां दूर होगी, चाहे वो शारीरिक हो या मानसिक। सभी बीमारियों का रामबाण इलाज है ये टेक्निक। आइए जानते हैं। इस टेक्निक को जानने से पहले आपको हमारी श्वास का महत्व समझना जरूरी है। तो पहले जान लेते हैं इम्पोर्टेंस ऑफ breath. दोस्तों, हम अगर खाना, भोजन अगर नहीं खाएंगे तो अंदाजित एक महीने तक भी जिंदा रह सकते हैं, और अगर हम पानी पीना बंद कर दे तो अंदाजित 4-5 दिन जिंदा रह सकते हैं। अगर हम सांस लेना बंद कर दे तो केवल 4 से 5 मिनट तक ही जिंदा रह पाते हैं। हमारे जीवन का अंत हो जाएगा। यानी कि हमारे शरीर का पेट्रोल भोजन या पानी नहीं पर श्वास है, ऑक्सीजन है, प्राणवायु है। इस श्वास का इतना इम्पोर्टेंस होने पर भी हम भोजन के लिए अवेयर, जागृत रहते हैं। समय पर खाना, अच्छी क्वालिटी का भोजन लेना, समय समय पर पानी पीना, पानी के अच्छे महंगे मशीन लेना, किंतु जो श्वास जिसके बगैर हम जिंदा ही नहीं रह सकेंगे उसके लिए हम कुछ भी नहीं करते। और यही एक प्रमुख वजह है आजकल की सभी बीमारियों का। अब आप कहेंगे कि क्या पागलों जैसी बात करता है, सांस तो हम ऑटोमेटिक लेते हैं, उसके लिए हमें कुछ करना थोड़ी ही है। यहीं पर हम गलती करते हैं। जैसे कि इस वीडियो की शुरुआत में बताया कि जब भी हम negative emotions के साथ जीते हैं तब हमारी साँसें छोटी-छोटी हो जाती है, गहरी नहीं होती, और वो श्वास गहरी न होने के कारण हमारे शरीर की गहराइयों तक ऑक्सीजन नहीं पहुंचा पाती। हमारे शरीर के सभी ऑर्गन्स, सभी सेल्स को पर्याप्त मात्रा, मात्रा में ऑक्सीजन नहीं मिलता है और बीमारियां होती है। और अगर हम अवेयर होकर, जागृत होकर रोजाना लंबी गहरी धीमी श्वास भरें, श्वसन क्रिया करेंगे तो हमारे शरीर को, सभी अंगों को, ग्रंथियों और कोषों को पर्याप्त मात्रा में ऑक्सीजन मिलेगा और हम स्वस्थ रहेंगे। चिंता न करें।
और भी अच्छे से हम इसे जानेंगे, समझेंगे। देखिए, जब भी हमारे शरीर को खाने की भूख लगती है तब हम बेचैन हो जाते हैं, गुस्सा भी आता है। जंगल के पशु पक्षी भी भूखा होने पर हिंसक बन जाते हैं, यानी कि हम तृप्त नहीं है तो अतृप्ति हिंसा को जन्म देती है। वैसे ही हमारे शरीर के सभी अंग, सभी सेल्स जब पूर्ण दीर्घ श्वसन क्रिया से, पूर्ण प्राण तत्व से, पूर्ण ऑक्सीजन से भर जाता है, तब एक संतृप्ति का भाव हमारे मन में आता है। हमारा मन तृप्त रहता है तो सकारात्मक रह पाता है। इस एग्जाम्पल को फिर से एक बार रिवाइंड करके सुनिए और अच्छे से समझिए, फिर मैं आगे समझाता हूँ। यहाँ मैं ये कहता हूँ कि अगर हम अपनी सांसों पर काबू पा ले, अपनी श्वासों को नियमित गहरी रख पाएँ या रेगुलेट कर पाएँ, तो कोई भी बीमारी हमें होगी ही नहीं, या अभी चल रही सभी शारीरिक और मानसिक बीमारी भाग जाएगी, आप क्योर हो जाओगे। तो अभी पूर्ण धैर्य से वीडियो पे बने रहे, अच्छे से ध्यानपूर्वक सुने, समझे और अंत में टेक्निक का प्रैक्टिकल करेंगे। दोस्तों, आज का मॉडर्न मेडिकल साइंस क्या कहता है? वो कहता है कि ऑक्सीजन आपके शरीर के लिए बेहद ज़रूरी है। कहता है कि जब आप प्रॉपर deep breathing करते हैं तब आपकी पैरासिम्पैथेटिक नर्व सिस्टम एक्टिवेट होती है और आपकी बॉडी में डिटॉक्सिफिकेशन चालू होता है, आपके ब्रेन से डिटॉक्स चालू होता है और आपकी बॉडी हील होना चालू करती है। हीलिंग के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है गहरी श्वास। Short breath is illness and deep breath is health. दोस्तों, आपने अपने जीवन में भी ये देखा है, अनुभव किया ही है। देखिए कि छोटे बच्चे की सांस गहरी लंबी होती है। बहुत छोटा बच्चा जब सोया होता है तो उसके पेट को देखना, पेट धीरे धीरे फूलता है, श्वास भरती है और धीरे धीरे पेट अंदर जाता है, श्वास बाहर निकलती है। कुदरत यह क्रिया स्वयं करती है, ऑटोमेटिक करती है। लेकिन वही बच्चा जब बड़ा होने लगता है, उसके मन में डर, गुस्सा, चिंता, घबराहट जैसी नेगेटिविटी आती है तो उसकी श्वास छोटी होने लगती है और सालों तक नेगेटिव पैटर्न से छोटी श्वास की पैटर्न नेचुरली बन जाती है। उसी पैटर्न को हमें तोड़ना है, नई पैटर्न को डेवलप करना है और स्वस्थ अवश्य होंगे। दोस्तों, पशु पक्षियों के जीवन को भी देखिए, जिनकी सांस छोटी होती है वह अल्पजीवी होते हैं। चूहा, पक्षी एक दो साल जीते हैं। डॉग, कुत्ता, जिसकी साँसें एक मिनट में 25 से 30 होती है, वो केवल 10 से 13 वर्ष जीता है। उससे विपरीत कछुआ, जिसकी साँसें एक मिनट में केवल 2 से 3 होती है, वो 200 से 300 वर्ष तक जीता है। यानी कि लंबी, गहरी और धीमी श्वास होने से एक मिनट में केवल 2 से 3 श्वास ही ले पाता है तो ज़्यादा जीता है। वैसे ही हम मनुष्य एक मिनट में 12 से 16 श्वास लेते हैं तो 70-80 साल तक जी पाते हैं।
अगर हम भी हमारी श्वास को रेगुलेट करना सीख जाएं और deep breathing से एक मिनट में दस से कम भी, दस से भी कम श्वास लेते हैं तो हम सौ साल तक अवश्य जिएंगे, वो भी हेल्दी। तो आइए शुरू करते हैं प्रैक्टिकल, देखते हैं वो टेक्निक क्या है। जी हाँ, इस टेक्निक को deep breathing या Belly breathing कहते हैं। तो इसके लिए आप बैठ जाइए, अपनी रीढ़ को सीधी रखिए, आंखें बंद कर सकते हैं। अब धीरे से गहरी श्वास भरिए और बिल्कुल धीरे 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 छोड़िए। यहाँ पर ध्यान रखिए कि जब आप श्वास भरते हैं तो लंबी गहरी यानी पेट तक भरिए, अपनी नाभि नेवल तक श्वास भरिए। इसके लिए और आसानी के लिए, अवेयरनेस के लिए अपना एक हाथ नाभि के नीचे रखिए। अब फिर से लंबी गहरी धीमी श्वास भरिए, पेट फूलेगा, फुलाइए। फिर बिल्कुल धीरे से श्वास को छोड़ना है, यानी पेट अंदर की ओर जाएगा, पेट सिकुड़ेगा, अंदर तक ले जाइए, पूरा श्वास खाली कर दीजिए और फिर से धीरे धीरे लंबी गहरी श्वास भरिए, पेट बाहर आएगा और बिल्कुल धीरे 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 ज़्यादा धीरे से श्वास छोड़िए, पेट अंदर जाएगा। इस तरह अवेयरनेस के साथ कम से कम दस श्वास लेना है। आप अपनी क्षमता के अनुसार धीरे धीरे लंबी गहरी श्वास भरिए और उससे भी ज़्यादा समय श्वास को बाहर निकालने में लगाइए। उदाहरण के लिए, एग्जाम्पल के लिए, अगर आप धीरे धीरे दस सेकंड में श्वास भरते हो तो पंद्रह पंद्रह सेकंड तक श्वास को छोड़िए, यानी कि दस काउंट भरते भरते श्वास भरते हैं तो पंद्रह काउंट तक धीरे धीरे श्वास छोड़िए। यह एक उदाहरण है, अपनी क्षमता अनुसार कीजिए। केवल एक्सहेलेशन पे श्वास छोड़ने में ज़्यादा समय लगाइए। रोजाना अभ्यास प्रैक्टिस कीजिए। सुबह, दोपहर, शाम कभी भी किसी भी समय कर सकते हैं, पर रोज़ सुबह उठकर पाँच से दस मिनट तो करना अनिवार्य है। यहाँ पर याद रखिए, आपका हाथ बेली पर है, आपका पूरा ध्यान श्वास के आने और जाने पर रहेगा। पूरे अवेयरनेस के साथ इस अभ्यास को करिएगा। फिर दो चार दिन होने के बाद इस अभ्यास में आगे क्या करना है वो मैं अभी बताता हूँ। अब जब आप इन्हेलेशन करते हैं, श्वास भरते हैं, तब पूरा पेट बाहर आता है, फूलता है। इसी कंडीशन में रुकना है। फाइव सेकंड होल्ड कीजिए, मन ही मन काउंट कीजिए, एक, दो, तीन, चार, पाँच। इतनी देर श्वास को रोके रखें, होल्ड कीजिए और फिर धीरे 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 बिल्कुल धीरे से श्वास छोड़िए, एक्सहेल कीजिए। और यहाँ पर पूरा पेट अंदर जाने के बाद, पूरा पेट अंदर जाने के बाद रुकिए, होल्ड कीजिए Five seconds, one two three four five, मन में काउंट कीजिए और फिर फिर से धीरे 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 श्वास भरना चालू कीजिए, इनहेल कीजिए। इसी तरह पुनरावर्तन करते रहें, inhale hold exhale hold. Example के लिए पाँच सेकंड अगर श्वास भरी तो पाँच सेकंड श्वास होल्ड करी, फिर सात सेकंड आठ सेकंड ज़्यादा समय तक धीरे धीरे श्वास छोड़ना है और फिर पाँच सेकंड श्वास होल्ड करी। यह एक पूरा एक आवर्तन हुआ, पूरी एक क्रिया हुई। अब दूसरी बार यह क्रिया कीजिए, फिर सतत अभ्यास कीजिए, प्रैक्टिस कीजिए। इतना एक सप्ताह प्रैक्टिस कीजिए, रोज सुबह दस मिनट और शाम को दस मिनट, दिन भर में कभी भी कहीं भी कर सकते हो। आपकी Anxiety चिंता कोसों दूर भाग जाएगी, आप राहत महसूस अवश्य करेंगे। और जब करें तब मुझे कमेंट में अवश्य बताइए। इतने अभ्यास के बाद भी आगे कुछ नया अभ्यास भी करना है इसी टेक्निक में, वो मैं आपको अगले वीडियो में बताऊंगा, इसी टेक्निक के पार्ट टू में बताऊंगा। तब तक एक सप्ताह मेहनत कीजिए, अभ्यास कीजिए। और फिर भी अगर आपको माइंड counseling की ज़रूरत है तो मेरा संपर्क कीजिए, नंबर यहाँ दिख रहा है। या फिर Anxiety, depression, Over thinking जैसी नेगेटिव अवस्था को क्योर करने के लिए मेरा यह एक महीने का online course अवश्य कीजिए। हमारी mobile application name Utpal Desai को गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड इंस्टॉल कीजिए। धन्यवाद। Thank you. God bless you. See you in part two.